एवरीवन, AZAD HIGH SCHOOL की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। बच्चों, आज मैं आपको CLASS 4TH का लेसन एक पढ़ाने जा रही हूँ। ये एक कविता है। इस कविता का नाम है एक एक से। इस कविता में यह बताया गया है कि एकता में बड़ी शक्ति होती है। जैसे कि एक कहावत है कि एक और एक ग्यारह होते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि अगर हम सब मिलकर कार्य करेंगे तो वे कार्य बड़ा शीघ्र हो जाता है और उसे करने में भी आसानी होती है और आनंद का भी भाव होता है। अब मैं आपको कविता पढ़ाने जा रही हूँ। एक एक रेशा मिलने से बन जाता है रस्सा। रेशा होता है धागा, रस्सा होता है एक मोटी सी रस्सी। एक एक घटना मिलने से बन जाता है किस्सा। इन पंक्तियों में कवि का कथन है कि जब एक एक धागा मिलता है तो वे एक मोटे रस्से का रूप ले लेता है और जब एक एक घटना मिलती है तो वे एक बहुत बड़ा काव्य बन जाता है। तरह तरह के पौधे मिलने से बन जाती है बगिया। ईंट ईंट के जुड़ जाने से बनती है नई अटरिया। अटरिया होती है महल। इन इन पंक्तियों में कवि ने ये कहा है कि जिस प्रकार कई तरह के पौधों से बगिया का निर्माण होता है, बगिया होता है बगीचा, जिसे इंग्लिश में गार्डन कहते हैं, और जब ईंट से ईंट जुड़ती है तो वे एक सुंदर महल का निर्माण होता है। सैनिक एक एक मिलता तो सेना है बन जाती। एक एक अक्षर जुड़ने से कविता है बन जाती। अर्थात एक एक सैनिक के मिलने से ही सेना बनती है, मतलब एक बहुत बड़ी फौज तैयार होती है और एक एक अक्षर के जुड़ने से ही कविता बनती है। एक एक से बना राष्ट्र है, जन जन से जनता। मेल जोल की बनी शक्ति से साहस अभिनव जनता। इन पंक्तियों में कवि ने यह समझाया है कि एक एक गांव के मिलने से ही पूरा राष्ट्र बनता है, यानी कि पूरे राष्ट्र का निर्माण होता है, जिसे हम देश बोलते हैं। राष्ट्र होता है देश, और एक एक जन के मिलने से ही जनता बनती है। अलग थलग रहने से निर्बल, निर्बल होता है कमज़ोर, मिलकर हम बढ़ जाते।
एक एक सोपान मिलाकर ऊपर है चढ़ जाते। सोपान होता है सीढ़ी। इन पंक्तियों में कवि ने ये कहा है कि मेलजोल से जनता में साहस आता है और शक्ति भी बढ़ती है तथा अलग अलग रहने से उनमें निर्बलता आ जाती है, क्योंकि एकता में उन्नति होती है। यदि एक एक सीढ़ी मिल जाए तो हम अपनी मंजिल तक आसानी से पहुंच सकते हैं। तो बच्चों, अब मैं आपको इस कविता की एक्सरसाइज कराऊंगी। ये देखो, ये ओरल क्वेश्चन है। क पार्ट देखो, रस्सा कैसे बनता है? एक एक धागा जुड़ने से रस्सा बन जाता है। ख पार्ट है, कविता कैसे बनती है? एक एक अक्षर जुड़ने से कविता बन जाती है। घ पार्ट है, इस कविता के द्वारा कवि ने क्या संदेश देना, इस कविता के द्वारा कवि क्या संदेश देना चाहते हैं? इस कविता के द्वारा कवि ने यही संदेश दिया है कि एकता में बड़ी शक्ति है और हमें मिलजुल कर एक साथ रहना चाहिए। अब कलम से क पाठ, तरह तरह के पौधे मिलने से क्या बनती है? इसका सही उत्तर है बगिया। ईंट ईंट के जुड़ने से क्या बनती है? इसका उत्तर है अटरिया। अलग थलग रहने से हम क्या बन जाते हैं? निर्बल। कविता में किस चीज़ का महत्व बताया गया है? उत्तर है एकता का। अब ये जो नीचे क्वेश्चन है ये हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आपने वहाँ से देख लेने हैं ये सारे। अब उसके आगे है, दिए गए संज्ञा शब्दों के वचन बदलो। एक वचन बहुवचन। एक वचन में आया है सबसे पहले रेशा, इसका बहुवचन होगा रेशे। पौधा का पौधे, किस्सा का किस्से, रस्सी का रस्सियाँ, कविता का कविताएं, घटना का घटनाएं। अब दूसरा देखो, दिए गए शब्दों का वाक्य प्रयोग एक वचन की तरह करना है। पहला है शक्ति, इसमें क्या करना है आपने? एकता में बड़ी शक्ति होती है। देश, हमारे देश का नाम भारत है। सेना, हमें भारतीय सेना पर गर्व है। सोपान, सोपान से गिरने से राजू के पैर में चोट आ गई। आगे देखिए तीसरा, दी गई पंक्तियों में से संज्ञा शब्द छांट कर लिखने हैं। इसमें है क पार्ट में है पहला है रेशा और दूसरा है रस्सा। ख पार्ट में पौधे और बगिया। ग पार्ट में सैनिक और सेना और घ पार्ट में कविता। अब फोर्थ वाला देखिए, दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द लिखो, जिसे पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं। बगिया होती है बगीचा, अक्षर शब्द लफ्ज भी बोलते हैं। जनता होती है प्रजा, राष्ट्र देश, शक्ति ताकत, सोपान सीढ़ी।